Hello and welcome to the studio traders. LIC को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। काफ़ी अच्छा मूव, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम का ब्रेकआउट आज इसके अंदर हुआ है। एलआईसी के अंदर ही नहीं, काफ़ी सारे स्टॉक्स लाइक अंबुजा सीमेंट है, इसी इनके अंदर तो अपर सर्किट और अडानी के स्टॉक्स में तो आजकल चल ही रहा है, उसमें भी कई सारे स्टॉक्स उनके अंदर upper circuit and lower circuits लगे हैं। कोशिश कीजिए इस टाइम में थोड़ा सा अडानी के स्टॉक्स को अगर आप अवॉइड करोगे तो कोई गलत बात नहीं है, छोड़ दीजिए। बिकॉज ट्रेडिंग सेशन में इंट्राडे में अगर आप कोई स्टॉक ट्रेड कर रहे हो और उसके अंदर लोअर सर्किट्स लग गए तो पेनल्टी भारी पड़ती। तो जो हाई वोलेटाइल स्टॉक्स उनको थोड़ा सा छोड़ दीजिए। इसमें भी हम ज़्यादा देर तक वेट नहीं करेंगे। एलआईसी के अंदर जो हमारा छोटा सा टारगेट हमने रखा हुआ है, या तो ये ग्रीन वाली कैंडल का लो पॉइंट, हालांकि यहाँ तक ही हम रखेंगे, यहाँ से फिर निकल जाएंगे बाहर, बहुत ज़्यादा तुम वेट नहीं करेंगे, थोड़ा बहुत मूव है लेकर के चुपचाप बाहर निकल जाएंगे। स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर अपना लगा रखा है, जस्ट ग्रीन वाली कैंडल आप देखोगे थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर हमारा स्टॉप लॉस है। ये जो पिन बार अपनी बनी हुई है, यहाँ इसके थोड़ा सा ऊपर में अपना स्टॉप लॉस लगा हुआ है और ये अपना टारगेट पॉइंट है four six four three point three zero. So overall ये अपना ट्रेडिंग सेटअप है आज का। डे टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे तो ये हमारा एक स्विंग एरिया है जहाँ से हमने अपना ट्रेड ये एग्जीक्यूट किया है आज का। ये हमारा एक सपोर्ट पॉइंट है और आगे की तरफ हम स्ट्रेच कर देंगे तो ये यहाँ तक हम इसको ड्रॉ कर सकते हैं। इसके बाद में हुआ क्या है, सिंपल सिर्फ प्राइजेस को देखिए कि जो लाइन हमने ड्रॉ की है चार्ट्स के ऊपर वो क्या इफेक्ट डाल रही है। प्राइस यहीं से नीचे की तरफ गिरा, अगेन इसी लाइन के ऊपर से प्राइस ऊपर चला गया, फिर से प्राइस ने इसी जगह पर आकर के सपोर्ट लिया, प्राइस अपसाइड की तरफ। अगेन यहीं पर देखिए क्या किया है ना, प्राइस ने वॉल्यूम्स अपनी इंक्रीज कर दी। एक तरह से हमें क्लाइमैक्स सेटअप शो करता है। अब जैसे ही प्राइस ने हमारी सपोर्ट लाइन को ब्रेक किया है नीचे की तरफ आज के सेशन को लोअर टाइम फ्रेम के अंदर अपने सारे कंफर्मेशंस लेने के बाद में, अब देखिए यहाँ पर वॉल्यूम्स को किस तरह से आप रीड कर सकते हो कोई भी चार्ट जैसे। अब देखिए प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया है। एक कॉन्सेप्ट होता है वीएसए का, वॉल्यूम स्प्रेड्स एनालिसिस। इसमें प्राइस एंड वॉल्यूम्स के स्प्रेड्स को देखा जाता है। हम कोशिश करेंगे वीएसए के ऊपर एक थोड़ा सा ठीक ठाक वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करें, जिससे कि वीएसए की एक नॉलेज आपके पास हो। प्राइस एंड वॉल्यूम्स को देख करके हम उसके अंदर कुछ स्प्रेड्स निकालते हैं। अब जैसे हाई वॉल्यूम है, एक बड़ी सी कैंडल हमारी फॉर्म कर दी गई और उसके बाद में देखिए ये इतनी बड़ी सी कैंडल बनी, बट इसके अंदर मूवमेंट तो है ही नहीं। एक्चुअली इसे स्प्रेड्स बोलते हैं। क्या कॉमन ट्रेडर यहाँ पर देख करके ये नहीं समझ सकता है कि कम वॉल्यूम आई है, प्राइस का मूवमेंट बढ़ा है, बट यहाँ पर उससे ज़्यादा वॉल्यूम है, प्रीवियस डे से ज़्यादा की वॉल्यूम आई है, बट प्राइस का मूवमेंट तो है ही नहीं। क्या ये डाइवर्जन शो नहीं करता है? एक वॉल्यूम आती है जिसमें प्राइस इतना बड़ा मूव कर देता है और उसके अगले दिन वॉल्यूम आती है और प्राइस मूव नहीं करता है। क्या यहाँ पर आपको हम लोग ये नहीं समझ सकते कि यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ चल रही है? यहाँ पर स्प्रेड्स का या फिर बड़े प्लेयर में भी प्राइस को एक जगह होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत सारी क्वांटिटी उन्होंने एक ही कैंडल में लगा दी है। प्राइस क्या कर रहा है ना, जैसे ही ये कैंडल इंक्रीज की, इनकी वॉल्यूम इंक्रीज हुई, प्राइस ने क्या किया, सिंपल ये अपने सपोर्ट पर आ गया।
सपोर्ट पर तो आया है बट इसके अंदर फिर से देखिए वॉल्यूम्स कम है। समझ पा रहे हैं? Falling Rose पैटर्न के अकॉर्डिंग क्या होता है कि पहली candle normal volume, second candle उससे कम वॉल्यूम, थर्ड कैंडल उससे कम वॉल्यूम। तो ये स्प्रेड्स नहीं होते। यहाँ पर नॉर्मली हमको दिख रहा है एवरेजिंग दिख रही है कि जितना बड़ा, अ, जो वॉल्यूम है हमारी उसके अकॉर्डिंग प्राइस का मूव हो रहा है, उससे कम वॉल्यूम है उससे छोटा प्राइस, उससे कम उससे छोटा प्राइस। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, ये सब देखिए कैंडल्स कितनी छोटी-छोटी बनी है एंड यहाँ पर भी वॉल्यूम्स कम है, ठीक है। प्राइस देखिए ऊपर की तरफ चला गया और अगेन देखिए सेलिंग्स की जो वॉल्यूम्स हैं ये कम आ रही हैं और प्राइस क्या कर रहा है ना, अपना सपोर्ट ब्रेक कर रहा है। यहाँ से भी इसने अपना पूरा का पूरा सपोर्ट ब्रेक कर दिया है। अब देखिए वॉल्यूम और प्राइस को मिक्स करने की कोशिश कीजिए, कैसे दोनों को हम लोग मिलाएंगे। क्या हम लोग ये मान सकते हैं कि हमारी ये वाली जो रेड कैंडल है इसने एक मदर कैंडल का फॉर्मेट यहाँ पर ड्रॉ किया है? कैसे? इस रेड वाली कैंडल के अंदर एक दो तीन चार, चार दिन तक मार्केट रुकी हुई है ना, ये बन जाता है इसका एक सपोर्ट पॉइंट। प्राइस ने क्या किया, इसके लो से ही अपसाइड का मूव दिखा दिया और इसके बाद में इस मदर कैंडल के हाई के पास में आकर के प्राइस ने सपोर्ट लिया और फिर से इस रेड वाली कैंडल की जोन के अंदर आकर के इसने ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया। देखिए दो सपोर्ट बन गए ना हमको, कुछ नहीं किया हमने, सिर्फ डेली टाइम फ्रेम पर बस अपनी आंखें खोल करके यहाँ पर एनालिसिस स्टार्ट की। आंखें खोल की मतलब बहुत बार, अब एल आई सी का ही यही चार्ट है, हो सकता है जब आप इसको रीड करो तो आपको ये सारी चीज़ें ना दिख रही हों, मेरे लिए भी वही चार्ट बना हुआ है। आप देखो ना कि प्राइस में यहाँ पर एक सपोर्ट एरिया बना, यहाँ पर एक सपोर्ट पॉइंट बना। अब प्राइस ने आपके एक सपोर्ट पॉइंट को ब्रेक किया और ये दूसरा सपोर्ट पॉइंट, अब दूसरा सपोर्ट पॉइंट ब्रेक कर रहा है तो नीचे कौन सी जगह बन रही है हमारी, पूरा ये देखिए स्पेस खाली पड़ा हुआ है हमारा। ग्रीन वाली कैंडल को ले सकते हैं, अदरवाइज हमारे पास ये जो रेड वाली कैंडल हम इस कैंडल को ले सकते हैं, ये वाला पॉइंट है ना, यहाँ तक इसका एक सपोर्ट एरिया है और इसके नीचे आप चले जाओगे तो ये वाला पॉइंट इसका सपोर्ट पॉइंट है। इस तरह से जो मेन हमें सपोर्ट लग रहा है वो ये ग्रीन वाली कैंडल लग रही है, मतलब ये मैक्सिमम पॉइंट है। मे बी चांस है कि ये यहाँ तक आज के दिन गिर जाए, जो कि इम्पॉसिबल हमको लग रहा है, गिरने को गिर सकता है बिकॉज यहाँ तक गिरने के लिए प्राइस को एक बड़ा मूव दिखाना पड़ेगा। तो सिंपल सी चीज़ समझ गए कि प्राइस के अंदर हमने सिर्फ कुछ सपोर्ट पॉइंट्स ड्रॉ किए एंड लोअर टाइम फ्रेम पर फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आप आइए और यहाँ पर देखिए कुछ मूव्स देखिए आपको दिखाई। अब ये मूव्स कैसे, वाह प्राइस का देखिए मूव वहीं पर एग्जैक्ट ऊपर तक हुआ है। यहाँ पर थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आपको ये ग्रीन कैंडल दिखाई पड़ेगी, है ना, ये ग्रीन वाली कैंडल। यहाँ पर, अ, प्राइस जब अप साइड की तरफ गया है, ये ग्रीन वाली कैंडल जैसे ही फॉर्म हुई, प्राइस का मूव इस जगह पर हम लोगों ने अपनी एंट्री एग्जीक्यूट कर दी और इस ग्रीन वाली कैंडल के जस्ट हाई के पास में हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया। स्टॉप लॉस गया नहीं है अभी, देख लेते चला गया हो। <laughs> सो <clears throat> यहाँ पर पोजीशन बुक ओपन कर लेते हैं। पोजीशन बुक में ओवरऑल जो हमारा इस वक्त का प्रॉफिट चल रहा है वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के अराउंड का चल रहा है, वन थाउजेंड थ्री और सेवन हंड्रेड। चलिए ऑर्डर बुक में हाँ अभी है six six four point three five, ये हमारा ऑर्डर लगा हुआ है। तो हमको लग रहा है हम सिर्फ पाँच पैसे से ही बचे हैं यहाँ पर। Copy six six four point three five, okay, पाँच पैसे से जस्ट हम यहाँ पर सेफ हैं। और एंट्री कितने पर है अपनी, सिक्स सिक्स वन पर, कॉपी और सिक्स सिक्स वन, चलिए एंट्री भी मार्क कर देते हैं।
पेस्ट सिक्स सिक्स वन, ओके, तो यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट है। सिक्स सिक्स वन स्टॉप लॉस हमारा six six four point three five पर स्टॉप लॉस है, सिक्स सिक्स वन पर अपनी एंट्री है। कि डे टाइम फ्रेम पर हमने जो चीज़ समझाई है वो क्लियर हुई होगी, समझ में होगी। प्राइस ने एक ये वाला सपोर्ट ब्रेक किया, इसके बाद में आज के सेशन ने मॉर्निंग के जो सपोर्ट्स है डे टाइम फ्रेम के जो स्विंग बने हुए इन सपोर्ट्स को ब्रेक किया है। यहाँ से अगर हमारा प्राइस स्ट्रांग है तो उसको क्या करना चाहिए, अपोजिट, अपोजिट यहाँ से प्राइस को ऊपर की दिशा में जाना चाहिए, नहीं तो फिर इस वाले सपोर्ट से प्राइस को अपसाइड की तरफ जाना चाहिए। अपसाइड में जाने के लिए ये तो सपोर्ट पॉइंट्स बन रहे हैं ना, सिंपल से दिख रहा है हम लोगों को। ओके, अब हमारे पास सपोर्ट लाइन स्ट्रॉन्ग है। अब हम देख लेते हैं कि लोअर टाइम फ्रेम पर मार्केट वहाँ पर क्या कर रही है। जब हम लोग फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आएंगे तब देखेंगे कि प्रीवियस डे में भी मार्केट ने उसी जगह पर सपोर्ट लिया है, है ना। आज अगर मार्केट को अप साइड की तरफ जाना है तो वो क्या कर सकती थी, क्या करेगी। एक कैंडल, इसके बाद में देखिए प्राइस का मूव वन टू थ्री, वीआरएल का फॉर्मेशन बना, प्राइस अप साइड की तरफ गया, एक रिजेक्शन, और प्राइस ने क्या किया ना, यहाँ से सीधे हमारी इस वाली कैंडल का लो ब्रेक कर दिया। मतलब फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर जिस कैंडल ने हमारी मदर कैंडल का फॉर्मेट लिया, प्राइस ने उसका भी सपोर्ट ब्रेक कर दिया। मतलब डे टाइम फ्रेम पर तो हम देख ही रहे हैं कि सपोर्ट ब्रेक हो रहे हैं, बट लोअर टाइम फ्रेम पर भी यहाँ पर सपोर्ट ब्रेक हो रहे हैं, यानी कि नाइन थर्टी की कैंडल के नीचे भी प्राइस ने आकर के क्लोजिंग कर दी। और प्रीवियस डे का जस्ट हमारा स्विंग पॉइंट ही है, तो जैसे ही प्राइस ने उस जगह पर अपना मूवमेंट करना स्टार्ट किया तो हमको ये समझ में आ गया कि मे बी आज इसको अप साइड की तरफ जाने में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। दैट्स वाई हमने डाउन साइड का अपना ट्रेड यहाँ पर एग्जीक्यूट किया। ओके, सिंपल सी एनालिसिस है, देखिए बिल्कुल सिंपल एनालिसिस, कुछ नहीं करना है। स्टॉप लॉस हमने अपना रख दिया है सिक्स सिक्स फोर थ्री पर, इसको सिक्स सिक्स फोर, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। Six six four point three five stop loss लगा हुआ है, सिक्स सिक्स वन पर अपनी एंट्री और पोजीशन बुक में इस वक्त का अपना जो प्रॉफिट है टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड के अराउंड का चल रहा है। ओके, सो इसको चलने देते हैं, कोई बड़ा मूवमेंट होता है हम इसके अंदर कोई एक्शन लेते हैं तो फिर आपको इन्फॉर्म करते हैं। ट्रेडर्स, इस वक्त जो अपनी ये कैंडल फॉर्म हो रही है एग्जैक्ट तीन बजे की कैंडल है, जो कि तीन बजकर तीन मिनट पर कंप्लीट हो जाएगी। सो इसके इसमें भी लगभग डेढ़ मिनट बचे हुए हैं, दो मिनट लगभग बचे हुए हैं इस कैंडल के कंप्लीट होने में। ओके, मूवमेंट कोई बहुत बड़ा मूव नहीं आया है, क्योंकि प्राइस ने इस जगह पर आकर के मॉर्निंग में जो लोज लगाए थे इस लो के पास इसने सपोर्ट लेना स्टार्ट कर दिया और फिर यहाँ से फिर नीचे मार्केट गई नहीं है। ये highs and lows, highs lows लगा रही है। कोशिश एक बार यहाँ से की गई थी कि प्राइस एक बार हाई ब्रेक करे, बट नहीं हुआ, प्राइस रुक गया इसी जगह। मॉर्निंग में एक ये जो सपोर्ट अपना बना, मार्केट बिल्कुल जस्ट इसी के अंदर रेंज बाउंड होकर के रह गई और एलआईसी ने कोई बहुत बड़ा मूव हम लोगों को नहीं दिखाया। हालांकि जहां तक मार्केट गिरी थी उससे जस्ट थोड़ा सा लाइक वन परसेंट भी अगर नीचे की कैंडल बन जाती, एलआईसी के लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं, मे भी हो सकता है एक या दो कैंडल के अंदर ही हमको हमारा पूरा का पूरा टारगेट दे देती, जो कि वन परसेंट का बचा हुआ था, बट ऐसा हुआ नहीं। और अभी भी देखिए, और अभी देखिए मार्केट कहाँ पर जंप कर रही है। हालांकि निफ्टी या फिर banknifty आप दोनों ही चार्ट देखोगे तो ये भी अपसाइड की तरफ जा रहा है। पूरे दिन मार्केट अपसाइड में रही, लास्ट टाइम एलआईसी के अंदर भी जंप आ रहा है और बाकी पूरी मार्केट आप banknifty देख लो, निफ्टी इसके अंदर भी जंप आया है। हालांकि हम अपने टारगेट्स के लिए रुके हुए थे, नहीं मिला कोई बात नहीं। Six five six point double five का प्राइस इस वक्त चल रहा है एलआईसी के अंदर का, एंड प्रॉफिट अपने थ्री थाउजेंड के अराउंड चले। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। एंड अभी तक किसी भी तरह का हमने एग्जिट का ऑर्डर अपना प्लेस नहीं किया है, सिर्फ स्टॉप लॉस और एंट्री का ऑर्डर हमारे लगे हुए हैं। तो स्टॉप लॉस का ऑर्डर भी रखा हुआ है एंड प्रॉफिट बुकिंग का भी कोई ऑर्डर अभी तक हमने लगाया नहीं। सो अब टाइम है इसके अंदर से बाहर निकलने का। सो वेट करते हैं, इसके अंदर से एग्जिट करते हैं। दूसरी एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अभी SEBI की एक रिपोर्ट आई। इस रिपोर्ट के आने के बाद में आप देखोगे कि कोई भी बड़ा चैनल, बड़ी एजेंसी या फिर हाईलाइट करके इस न्यूज़ को नहीं दिखाया गया, बट SEBI की जो रिपोर्ट है, रिपोर्ट क्या कहती है, option worries F N O segment is bleeding retail traders, SEBI की स्टडी। एंड यहाँ पर देखिए, Study by market regulatory SEBI shows that 9 out of 10 individual traders were making losses in the F&O segments. ये फ्यूचर एंड ऑप्शंस जो है ना, चाहे हम जितना भी बोल लें समझा लें, जितनी भी हमारी पहुंच है, कोई बहुत बड़ा अपना चैनल नहीं है, छोटी सी कम्युनिटी है, छोटी सी फैमिली है, तो उसमें हम कोशिश ये करते हैं कि जितने भी लोग अपने पास है ना, ये समझदार हों, पढ़े लिखे लोग हों, मार्केट में जब काम करने जाए तो उनके अंदर समझ हो कि यार एफ एन ओ वगैरह में ट्रेड कर लेने से आप कुछ बहुत बड़े ट्रेडर नहीं बन जाओगे। अगर आपको एक टारगेट अचीव करना है, आपको एक अच्छा ट्रेडर बनना है, मैटर नहीं करता आप एफ एन ओ के अंदर प्रैक्टिस करो या फिर आप करेंसी के अंदर प्रैक्टिस करो, मैटर करता है कि आप जिस भी सेगमेंट में ट्रेड कर रहे हो वो कम पैसे में आपको प्रैक्टिस करवा दे, जहाँ पर लॉसेज ना हो। दुनिया में सिर्फ एक ही सेगमेंट ऐसा है, इक्विटी। इसके ऊपर आपको प्रैक्टिस करनी है, इसके ऊपर प्राइस एक्शंस को प्रैक्टिस करनी है। जब यहाँ पर एक बार आप परफेक्ट हो जाओगे तो दूसरे सेगमेंट्स में जाकर के काम करो। ये हम कब से बोल रहे हैं, और अभी देखिए इसके पहले भी बहुत सारी एजेंसीज ने अपनी रिपोर्ट्स निकाली हैं, बट ये SEBI की है। They made an average losses 1.1 lakh during financial year 2022, as high as 90% of active traders incurred an average loss of 1.25 lakhs. Reason क्या है? देखिए इसके अंदर अगर लॉस हो रहा है तो उसके पीछे का रीज़न क्या है? सिंपल सी चीज़ है, बिना किसी सोच समझ के, बिना किसी मनी मैनेजमेंट को समझे, बिना किसी रिस्क मैनेजमेंट को समझे, किसी ने आपको बड़े बड़े प्रॉफिट्स दिखा दिए, बड़ा आपको सपने दिखा दिए, बड़े बड़े गाड़ी है, घर है, सब कुछ वो दिखा रहे हैं। वो जब बैठेंगे ना तो आपको पीछे उनके सब कुछ दिखेगा, अच्छा इतना ये सब लगा करके बैठे हुए हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ चल रही हैं, तो यही हम भी कर लेंगे। वो होता है, वो दिखाते इसलिए हैं कि कहीं ना कहीं आपको वो अट्रैक्ट करे। समझदारी से काम लेना होगा, वो सारी चीज़ें आप अचीव कर सकते हो, लेकिन एक सही प्राइस एक्शन के साथ में एक सही सेगमेंट को चूज़ करो, उस सेगमेंट के ऊपर trading करो, उस सेगमेंट के ऊपर प्रैक्टिस करो। जब हो जाए तब आप जाओ एफ एन ओ के ऊपर, आप जी भर के ट्रेड मारो, आपको लॉस नहीं होगा। लेकिन बिना सोचे समझे, बिना सीखे, बिना किसी एक्सपीरियंस के आप वहाँ जाकर के काम करोगे, आप लॉस ही करोगे। ये हम जितनी भी आपको रिपोर्ट्स दिखा लें, SEBI जितना भी कह लें, ये अभी की थोड़ी रिपोर्ट है, ये तो काफ़ी दिन हो चुके हैं। अभी हमने देखा कि SEBI की कोई रिपोर्ट आई है, शिव जी ने हमसे कहा कि SEBI की रिपोर्ट आई हुई है, तो ठीक, हमने उसको देखा, ओपन किया, हमने सोचा ठीक है इसको भी शेयर करना चाहिए। अगर आपको लगता है कि जो काम करने का एक, हम ये नहीं कह रहे कि आपके काम करने का तरीका गलत है या जो भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं उनके काम करने का तरीका गलत है, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। मैक्सिमम ट्रेडर्स का काम करने का तरीका गलत है। वो एक लॉट, पाँच लॉट, दस लॉट के साथ काम करेगा, उसको लगता है थोड़ा सा प्रॉफिट लेकर के हम बाहर निकल जाएंगे, बस हमारा दिन खत्म। यहीं से लॉस होने की संभावना और यहीं से लॉस होना स्टार्ट होता है। तो कोशिश करो जितने भी वीडियोस हमने अपलोड की ना, एक एक वीडियो देखो, आप देखो कि उसके अंदर जो जो भी चीज़ हम बता रहे हैं ना, यकीन मानिए आप पैसा दे करके भी ऐसी नॉलेज नहीं ले सकते जो कि फ्री वीडियोस के थ्रू हम समझाने की या पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। आप देखो, इसके थ्रू प्रैक्टिस करो, price action के ऊपर मास्टर बनो, ना कि हमें जा कर के किसी दूसरे सेगमेंट के ऊपर या क्या ट्रेड करना क्या नहीं करना, बड़ा प्रॉफिट लॉस, सब बात की बात है। price action में एक बार आप समझ में आ गया ना, आपको price action समझ में आ गया, फिर आप कुछ भी करो। लेकिन price action को समझने में टाइम लगता है। वो बस यूँ ही नहीं है कि एक घंटे आपने कोई भी चार्ट देखा बस आप, आप मास्टर बन गए। ज़िंदगियाँ निकल जाती हैं, लाइफ ख़त्म हो जाती है लोगों की, तब भी उनको लास्ट में लगता है कि नहीं यार अभी कुछ तो बचा रह गया। दिमाग खोलो, समझ पैदा करो अपने अंदर। किसी भी ब्रोकर के पास हम लोग अपना अकाउंट ओपन कराने जाते हैं तो वो नहीं पूछते कि आप कितना पढ़े हो, वो नहीं पूछेगा, वो सिर्फ आपसे आपकी आईडीज़ वगैरह लेगा, पासबुक वगैरह लेगा और अकाउंट ओपन कर देगा। और कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को भी इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए, लेकिन उनको, उन्होंने क्या एक्शन लिया है कि जितना मार्जिन हम लोगों को मिलता था अदर सेगमेंट्स, वो सारा का सारा ख़त्म कर दिया है। ऑप्शन बाइंग के अलावा कोई चारा ही नहीं छोड़ा। तो पूरी मार्केट में एक ऐसी चीज़ फैल गई कि ऑप्शन बाइंग ही एक साधन है। अब जैसी मार्केट है वैसी है, उसमें हम लोग कुछ कर नहीं सकते, लेकिन उसको जितना भी हो सकता है अपनी तरफ से बस एक अवेयरनेस के साथ में काम करो, अवेयर होकर के काम करो। कितना प्रॉफिट हुआ? Two thousand, two thousand, two thousand नहीं है, कोई बड़ा मूवमेंट नहीं हुआ। Two thousand one hundred forty nine अभी लास्ट ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, लगभग बारह, साढ़े बारह, तेरह हज़ार रुपये के आसपास का प्रॉफिट हुआ था। मार्केट ठीक चल गई थी, अच्छा मूवमेंट उसके अंदर मिला था। बट एल आई सी के अंदर देखिए क्या हुआ, इतना बड़ा मूव आया, उसके बाद में प्राइस फिर सीधे ऊपर चला गया हमारा। कोई बात नहीं, चलता है ये सब। आज नहीं प्रॉफिट हुआ है, कल की मार्केट में प्रॉफिट हो जाएगा। आप देखिए जितने भी वीडियोस हमने अपलोड किए हैं, आप देखिए जितने भी वीडियोस हमने अपलोड किए हैं इस चैनल पर, उन सभी वीडियोस को देखो एक एक बार। ऐसी ऐसी चीज़ें हमने उसके अंदर बताई, अगर उस ऐसी ऐसी चीज़ें हमने उसके अंदर बताई हैं, अगर आप उसको इंप्लीमेंट करोगे तो बहुत हद तक आपको कई सारी चीज़ें समझ में आएंगी, फ़ायदा होगा। price action को बिल्कुल लाइव मार्केट में किस तरह से हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, एक एक चीज़ हम उसकी बताते हैं, है ना। कैसे आप रीड करोगे कैंडल्स को, कैसे आप डे टाइम फ्रेम को रीड करोगे, कैसे लोअर टाइम फ्रेम को रीड करोगे, एक एक चीज़ बताई है। वीडियोस हम अपलोड करते हैं ना, देखो लाइव मार्केट में प्राइस कैसे रीड किया जा रहा है, लाइव मार्केट में किस तरह से रीडिंग करके हम प्रॉफिट निकाल रहे हैं। या आज देखिए ना हमको टारगेट मिला ना हमारे स्टॉप लॉस गया, ऑन एन एवरेज हम निकल गए थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेकर के। तो इसको देखो, समझो और ये जो रिपोर्ट है इसको पूरी तरह से पढ़ो, इसके पीछे का रीज़न जानने की कोशिश करो। अगर लॉस बना रहे हो ना ऑप्शंस के अंदर तो रीज़न जानने की कोशिश करो क्या है। जिस जगह से हमने ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था वो लेवल ड्रॉ कर दिया था, एंड निफ्टी के ये वाले अपने लेवल्स हमने मॉर्निंग में ही अपने चैनल पर शेयर कर दिए थे। ये अपना पॉइंट था, एक सपोर्ट एरिया, यहाँ से मार्केट ने नीचे की तरफ मूवमेंट दिखाया तो नेक्स्ट सपोर्ट एरिया, और वापस से प्राइस ऊपर की तरफ चला गया तो नेक्स्ट वाला रेजिस्टेंस ये पॉइंट। तो ये दोनों ही लेवल्स अपने पब्लिक Telegram channel पर हमने मॉर्निंग में शेयर कर दिए थे। Telegram channel आप ज्वाइन कर सकते हो। एंड आई होप कि वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ आपको बेनिफिट मिला होगा। सो थैंक्स, वीडियो अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks and we will meet again.